Hello friends, Namaskar आज हम लोग important rivers of the world discuss करेंगे हम लोग उनको one by one continent wise discuss करेंगे So friends, let's start with Asian rivers Yangtze River ये China और Asia की longest river है और world की third longest river ये river चाइना के King High Tibetan Plato से originate होती है और East की तरफ flow करती हुई East China Sea में drain करती है वर्ल्ड की largest हाइड़ पाउर इस्टेशन थ्री गौजर्ज डैम भी इस river पर ही है शेकेंड है वांग हे river या yellow river ये river चाइना और Asia की second longest river है और world की sixth longest river ये King High province के ब्यान हर mountain से originate होती है और East के direction में flow करती हुई बहाई sea में जाके drain करती है इस river को yellow river या पीली नदी से भी जाना जाता है क्योंकि ये river अपने साथ huge amount में sediment, silts और मिट्टी को बहा के ले जाती है और इसके चलते इस river की color yellow इस नजाती है इसलिए इसे yellow river भी कहते है इस river ने 26 times अपनी course को change किया है और around 1500 times इसमें floods आई है और इस सब के चलते वहाँ काफी तबाही होती रहती है सो इस disastrous behavior के चलते इस river को sorrow of China से भी जाना जाता है इस river को cradle of Chinese civilization से भी जाना चाहता है क्योंकि yellow river basin ही ancient Chinese civilization की birthplace है मेकॉंग river ये एशिया की third longest river है ये river चाइना के टिबेटियन प्लेटू से originate होती है वहाँ से मेनमार, Thailand, Cambodia, Laos के रास्ते फाइनली वियतनाम से फ्लो करती हुई ये river South China Sea में drain करती है इस river को South Asia की lifeline भी कही जाती है Salvin River ये river चाइना में टिबेटियन प्लेटू के Tangula Mountain से originate होती है फिर वहाँ से ये मेनमार और Thailand से फ्लो करती हुई अंडमान सी में drain करती है इर्रावाडी रिवर ये मेनमार की longest river है और commercial waterway navigational purpose से ये मेनमार की most important river है ये river मेनमार के नौर्थ में नमाई और माली rivers के confluence से originate होती है और फिर south की direction में flow करती हुई अंडमान सी में drain करती है गंगा रिवर इस river को गैंगेस से भी जानते हैं ये इंडिया की longest river है इसकी source हिमालियन mountains की गैंगेती glacier में है ये देव प्रयाग में अलगनंदा और भागरती river के confluence से originate होती है और वहाँ से south east में travel करती हुई बांगला देश में ब्रह्मा पुत्रा river को join करती है और further world की largest delta सुन्दर वर्ल डेल्टा के थुरू ये bay of bengal में drain करती है ब्रह्मा पुत्रा river ये river टिबट में मांट केलास के पास मांसरोबर लेक से originate होती है वहाँ से east की direction में flow करती हुई इंडिया के अरुनाचर प्रदेश में इंटर करती है और आगे फिर बांगला देश में गंगा को join करती है फिर ये मेंगना river के नाम से bay of bengal में drain करती है इंडस river इसे सिंदु नदी से भी जाना जाता है ये पाकिस्तान की longest और most important river है रिवर ब्रमपुत्रा की तरह ये river भी टिबट में मांट कैलास के पास मांसरोबा लेक से originate होती है वहाँ से west की तरह flow करती हुई इंडिया के लद्दाक रीजन में इंटर करती है और आगे फिर पाकिस्तान से flow करती हुई अरेबियन सी में जाके drain करती है ये river एंसेट इंडस वैली सिविलाइजेशन की birth place थी मैं आपके सामने एक simple सा map लेके आया हूँ इसमें अब तक की सारी rivers को आप easily locate कर सकते हो गुदावडी river ये इंडिया की second longest river है ये महराष्टा के नासिक डिस्टिक में western घाट के ब्रह्मगिरी माउंटेन से originate होती है फिर south इस direction में flow करती हुई ये बेव बिंगॉल में drain करती है टिग्रिस एन यूफरेट्स rivers ये दोनों rivers western एसिया और मेडल इस्ट की major rivers है जो मेली टर्की सीरिया और इराक में flow करती है इन दोनों rivers को मेसोपोटामिया की great rivers से भी जाने जाता है हम लोग one by one दोनों rivers को discuss करेंगे एड़ फर्स्ट टिग्रिस रिवर ये टू ग्रेट मेसोपोटामिया रिवर्स की इस्टन रिवर है ये इस्टन टर्की में टारस माउंटेन के लेक हजर से अर्जनेट होती है और फिर टर्की से इराक में फ्लो करती हुई अलकुर्रा सिटी में यूफरेट्स रिवर्स को जॉइन करती है और इन दोनों rivers के confluence से river सातल अरब फॉर्म होती है जो फर्दर पर्शन गल्फ में ड्रेन होती है यूफरेट्स रिवर्स ये टू ग्रेट मेसोपटामियन रिवर्स की western रिवर है और इराक और सीरिया की longest रिवर्स ये रिवर इस्टन टॉर्की में करासू और मूरत रिवर्स के confluence से ओरिजनेट होती है और फिर सीरिया के थुरू फ्लो करती हुई इराक के अलकुरा सीटी में रिवर्स टेग्रिस को जॉइन करती है और रिवर्स साथ अल अरव फॉर्म करती है जो आगे जाके पर्शन गल्फ में ड्रेन करती है फ्रेंट्स अभी हम लोग सेंटरल एशिया की टू मेजर रिवर्स अमू दरिया और सिर धरिया के बारे में जानेंगे अमू दरिया रिवर ये सेंटरल एशिया की मेजर रिवर है इस रिवर की सोस अफगनिस्तान और ताजिकिस्तान के पामीर माउंटेंस में है ये river अफगनिस्तान में वक्स और पंज रिवर्स के confluence से originate होती है वहां से ये ताजिकिस्तान, अफगनिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उजबेगिस्तान से flow करती हुई finally RLC में drain करती है साइड दर्या river ये Central Asia की longest river है इसकी source किर्गिस्तान और Eastern उजबेगिस्तान के ट्यान सान माउंटन्स में है ये उजबेगिस्तान में नारियन और कारादरिया rivers के confluence से form होती है ये किर्गिस्तान, उजबेगिस्तान, ताजिकिस्तान और काजिकिस्तान से flow करती हुई finally RLC में drain करती है फ्रेंड्स अब हम लोग रस्या की important rivers के बारे में discuss करेंगे रस्या की five major rivers है जो एशिया में flow करती है और इल्ट्रिश, यनेसाई, लीना और आमू रिवर एट फर्स हम लोग three great Siberian rivers और यनेसी और लीना के बारे में जानेंगे ये तीनों rivers south से north की direction में flow करती है और आक्टिक ओशियन में drain करती है फर्स्ट है ओबी रिवर या ओब रिवर ये three great Siberian rivers की westernmost river है इस river की source Altai Mountains में है ये river बिया और खातुन river के confluence से originate होती है और फिल central Russia में north western direction में flow करती हुई Gulf of Aub के थुरू कराशी में drain करती है ओब रिवर की major tributary है इल्ट्रिश रिवर ये सिंजन चाइनिज प्रोविन्स में Altai Mountains से originate होती है और चाइना के बाद काजकिस्तान से होते हुए रस्या में ओब रिवर को join करती है ये ने से ही रिवर ये three great Siberian rivers की central river है ये मंगोलिया के mountain से originate होकर रस्या में इंटर करती है ये central रस्या में south से north में flow करती हुई ये ने से ही गल्फ के थुरू काराशी में drain करती है लीना रिवर ये three great Siberian rivers की westernmost river है ये बैकाल लेक के 7 km west में बैकाल mountain से originate होती है वहां से ये north इस direction में flow करती हुई आर्टिक ओशियन के lap tip sea में drain करती है अमूर रिवर इस रिवर को रस्या में अमूर और चाइना में हेलोंग जियांग से जाना जाता है इस रिवर की two major primary sources है फर्स्ट है ओनन एन सिलका river जो मंगोलिया और रस्या में है सेकेंड है खेरलेन एन आर्गन river जो मंगोलिया और चाइना में है और फाइनली अमूर रिवर सिलका और आर्गन रिवर के confluence से north इस चाइनेज रिजन में form होती है फिर ये river इस्ट की डारेक्शन में रस्या और चाइना के वोड़ा के लॉंग फ्लो करती हुई रस्या में इंटर करती है और टाटर स्ट्रेट में ट्रेन करती है फ्रेंट्स इंडिया की एक और रिवर है जो हमारे लिए important है माही रिवर ये western इंडिया की रिवर है जो मद्र प्रदेश के विंध्या रेंज से originate होती है वहाँ से ये राजस्थान से फ्लो करती हुई गुजरात में इंटर करती है और फिर गल्फ अफ खामबत के थ्रू अरेवियन सी में ड्रेन करती है एक्जाम पॉइंट पॉइंट मैं आप लोगों को बता दूँ ये रिवर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से टू टाइम्स क्रॉस करती है अरल रिवर ये ये यूरेश्या की important रिवर है ये रेश्या के अरल माउंटन से originate होती है और काजकिस्तान से flow करती हुई कैस्पियन सी में drain करती है ये कुछ parts में यूरोप और एश्या की border form करती है और friends at this point हम लोग एश्या की 20 major rivers को discuss कर चुके है अब हम लोग यूरोप की major rivers के बारे में जानेंगे तो friends start करते हैं वोलगा river से ये यूरोप और रश्या की longest river है ये मौस्को के north west में वलदाई mountains से originate होती है और रश्या में flow करती हुई कैस्पियन सी में drain करती है second है Danube river ये यूरोप की second longest river है जो यूरोप में totally 10 countries से flow करती है इसकी source जर्मानी के black forest mountains में है ये river बर्ग और ब्रिगेच रिवर्स के confluence से originate होती है जर्मानी के बाद ये औस्ट्रिया, स्लोवाकिया, हंग्री, कुरेशिया, सर्विया, रोमानिया, बुलगारिया, मोल्डोबा और यूक्रेन में flow करती है और फाइनली रोमानिया में दानुबे डेल्टा के थुरू black sea में drain करती है नाइपपर रिवर, ये यूक्रेन और बेलारेस की longest river है और ये यूरोप की fourth longest river ये रस्या में मोस्को के west में वल्डाई माउंटे से originate होती है रस्या के बाद ये बेलारेस और यूक्रेन से flow करती हुई black sea में drain करती है राइन रिवर, ये सेंटरल यूरोप की major river है जो six European countries से flow करती है ये एल्प्स माउंटेन के रिफ्ट वैली से originate होती है ये Switzerland वे वर्दरीन और हिंटरीन रिवर्स के confluence से originate होती है वहाँ से ये लिचंश्टाइन, औस्ट्रिया, जर्मनी, फ्रांस और निदरलेंड से flow करती हुई north sea में drain करती है ये inline waterway navigation में यूरोप की बिजिएस river है इसलिए इसे यूरोप की lifeline से भी जाना जाता है यूरोप की 5th longest river है ये river रस्या में मॉस्को के south east से originate होती है और वहाँ से flow करती हुई sea of azob में drain करती है ये river ये river चेक रिपब्लिक के क्रोकोनोज मांटन से originate होती है फिर ये जर्मनी से flow करती हुई north sea में drain करती है तेंप्स river ये इंग्लैंड की longest river है और UK की second longest river ये river वोल्ड की famous city और इंग्लैंड की capital लंदन से flow करती है ये इंग्लैंड के southern region में flow करती है और north sea में drain करती है पोवर रिवर ये इटली की longest river है ये इटली में मांट विशो मांटे से originate होती है और northern region में flow करती हुई adriatic sea में drain करती है so friends at the end हम लोग कुछ important European cities जो river banks पे located है उनको देख लेते है river sheen ये फ्रांस की capital पैरिज से होके flow करती है जर्मनी की capital बॉलिग river spree के banks पे located है हंगरी की capital बुड़ापेस्ट डैनूब रिवर के banks पे है औस्ट्रिया की capital वियरा ये भी डैनूब रिवर के banks पे है इटली की capital रोम टाइवर रिवर के bank पे है नीदरलेंड की capital अमस्टर्डम अमस्टरल रिवर के bank पे है पॉर्टिकीज capital लिजबन रिवर टेगस के bank पे है जर्मनी सिटी हैंबर्ग रिवर एल्प के bank पे है सबिया की capital city बेलग्रेड ये भी डैनूब रिवर के banks पे located है रसिया की capital Moscow Moscow रिवर के banks पे located है So friends हम लोग यूरोप की 8 major rivers को cover कर चुके हैं Next हम लोग Africa की major rivers को discuss करेंगे So let's start with Nile River Nile Africa की longest river है इसको father of African river से भी जाना जाता है इसकी total length 6,650 km है Length के हिसाब से ये world की longest river है लेकिन drainage area के हिसाब से Amazon world की longest river है Friends अभी आपके मन में एक doubt आ रहा होगा कि ये drainage area होता क्या है So मैं आपके इस doubt को थोड़ा clear कर देता हूँ कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी smaller tributes river की main stream को join करती है और river form करती है और इन सारी tributes और main stream को include करके जो area covered होती है वो drainage area कहलाती है Amazon river के case में ये drainage area Nile river से ज़्यादा है So by drainage area Amazon world की longest river है इस river की two major tributes sources है First river White Nile और Second river Blue Nile और इन दोनों rivers के confluence से river Nile form होती है मैं इन दोनों sources को थोड़ा short में explain कर देता हूँ White Nile ये river Nile की head stream tributary है ये equator के पास Lake Victoria से originate होती है हाला कि इसकी origin अभी भी clear नहीं है क्योंकि Lake Victoria की major feeder source है कैगरा river और कैगरा river की two major tributes है एक बुरुंडी से आती है और दूसरी रवांडा से सो माना जाता है कि river Nile की most distant source आइदर रवांडा या बुरुंडी से originate होती है सो white Nile lake Victoria से originate होकर तंजानिया, यूगांडा, Democratic Republic of Congo और South Sudan से flow करती हुई सुडान की capital city खार्तूम में Blue Nile को join करती है River Nile की second tribute source है Blue Nile ये इतोपिया के लेक ताना से originate होती है और वहां से सुडान की capital city खार्तूम में White Nile को join करती है और इस तरह से इन दोने rivers के confluence से river Nile form होती है फिर ये सुडान से Egypt में इंटर करती है और Egypt से flow करती हुई Mediterranean Sea में drain करती है Nile River की drainage based in total 11 countries को cover करती है वो 11 countries है तंजानिया, यूगांडा, लवांडा, बुरूंडी, Democratic Republic of Congo, Kenya, Ethiopia, Eritrea, South Sudan, Republic of Sudan और Egypt Next है The Congo River इसको जायरे river से भी जाना जाता है ये world की deepest river है ये Nile के बाद Africa की second largest river है और by discharge Amazon के बाद world की second largest river इस river की most distance source चांबेसी river को माने जाता है जो कि जांबिया के North Eastern Highlands में लेक तंगानिका के पास से originate होती है हाला कि Congo River की major source और हेडिस्टिम ट्रिब्यूटरी है लुआ लावा river जो कि Democratic Republic of Congo की Katanga province से originate होती है और फिर वहाँ से North की direction में flow करती हुई Bohema Falls पे end होती है और इस point से further इसको Congo River कहते है फिर ये river counterclockwise direction में flow करती हुई Republic of Congo, Gabon और अंगोला को cross करके फाइनली Atlantic Ocean में drain करती है ये एक इकलौती river है जो equator को two times cross करती है नाइजर river ये एफ्रीका की third longest river है ये गिनिया के southern region में गिनिया हैलेंड से originate होती है फिर वहाँ से माली, नाइजर, बेनिन और फैनली नाइजेरिया से flow करती हुई Gulf of Guinea के थुरू Atlantic Ocean में drain करती है जांबेशी river ये अफ्रीका की fourth longest river है ये जांबिया में कालेने hills के पास black marsy wetland forest से originate होती है फिर वहाँ से eastern Angola, नाभीबिया की eastern border, बोस्तवाना की northern border और फिर जांबिया बॉर्डर के along flow करती हुई मोजांबिक में इंटर करती है और फाइनली जांबेशी डेल्टा के थुरू मोजांबिक चैनल में drain करती है जो की Indian Ocean का part है जांबेशी river के ऊपर एफ्रीका की largest waterfall विक्टोरिया falls located है विट के इसाफ से विक्टोरिया falls वर्ल्ड की largest waterfall है अफ्रीका की two major hydro power stations करीबा डायम और कहुरा बासा डायम जांबेशी river के ऊपर located है जिनकी मदद से जिमबाबे, जांबिया, मोजांबिक और साथ अफ्रीका को power supply मिलती है सेनेगल रिवर, ये वेस्ट अफ्रीका की major river है जो martiniya और सेनेगल की border को form करती है इस river की three major head stream tributaries है जिसमें से दो गिनिया से originate होती है और एक माली से originate होती है और फिर माली में इन तीनों tributaries के confluence से सेनेगल रिवर फॉर्म होती है और फिर वहां से ये martiniya सेनेगल बॉर्डर के along flow करती हुई Atlantic Ocean में drain करती है इस river पे two major dams है Manantali Dam जो की माली में है और Marka Diama Dam जो martiniya सेनेगल बॉर्डर पे है लिम पोपर रिवर ये साथ अफ्रीका की eastern region में क्रोकोडाइल और मरेको रिवर के confluence से originate होती है फिर east की direction में flow करती हुई Mozambique में इंटर करती है और finally Indian Ocean में drain करती है ये इकलोती रिवर है जो Tropic of Capricorn को two times cross करती है So friends, at this point हम लोग Africa की major rivers को cover कर चुके है अब हम लोग North America की major rivers को discuss करेंगे Mississippi River ये river North America और United States की second longest river है इसकी total length 3730 km है इस river की source Lake Itasca है जो की United States के Northern Minnesota में located है Lake Itasca से originate होने के बाद ये south की direction में flow करती है और फिर finally Gulf of Mexico में drain करती है इस river की two major tributaries है फर्स्ट है Missouri River जो west से Mississippi को join करती है St. Louis में और सेकेंड है Ohio River जो east से Mississippi को join करती है कैरो में ये river commercial waterway navigation में North America की busyest river है Missouri River ये North America और United States की longest river है इसकी total length 3767 km है इस river की source United States के rocky mountains में है जहां से several river streams originate होती है और फिर आगे चलकर Jefferson, Madison और Galatin rivers के confluence से Missouri River फार्म होती है और फिर वहाँ से south west direction में flow करती हुई finally Mississippi River को join करती है ये Mississippi River की longest tributary है अगर Mississippi Missouri River सिस्टम को देखा जाए तो ये Nile, Amazon और Yangtze River के बाद वर्ल्ट की fourth longest river सिस्टम है St. Lawrence River ये river कुछ पार्ट में Canada और US के border के along flow करती है इसकी origin Lake Ontario से होती है और फिर ये east की direction में flow करती हुई finally Atlantic Ocean में drain करती है ये North America की five great lakes और Atlantic Ocean को connect करती है Hudson River ये US की Newark के state में lake tier of clouds से originate होती है और फिर north से south में flow करती हुई Newark Bay के तुरू Atlantic Ocean में drain करती है US की famous city Newark City इस river के banks पे located है Colorado River ये US में Colorado के rocky mountain से originate होती है फिर south west direction में flow करती हुई Gulf of California में drain करती है ये 39 km की northern Mexico और United States की border form करती है Colorado River वर्ल्ड की biggest canyon the Grand Canyon के तुरू फ्लो करती है Rio Grande River ये North America की fifth longest river है ये कुछ parts में United States और Mexico की border form करती है ये US के rocky mountains के San Juan mountains से originate होती है फिर US से flow करती हुई Mexico में enter करती है और finally Gulf of Mexico में drain करती है Mackenzie River ये Canada की longest river है इसकी origin Canada के great slave lake से होती है और फिर north west direction में flow करती हुई Arctic Ocean के boffet sea में drain करती है Yukon River ये Alaska state की longest river है इसकी origin Canada के atlain lake से होती है Canada के बाद ये west की direction में flow करती हुई US के state Alaska में enter करती है और finally bearing sea में drain करती है Columbia River इस river की source North America के rocky mountains में है ये river Canada के British Columbia province में Columbia Lake से originate होती है Canada के बाद ये US में flow करती है और finally Pacific Ocean में drain करती है North America और United States की largest higher power station Grand Coulee Dam Columbia River पे located है So friends हम लोग North America की major rivers को cover कर चुके है अब हम लोग South America की major rivers को discuss करेंगे Amazon River ये South America की longest river है और Nile River के बाद world की second longest river इसकी total length 6575 kilometers है लेकिन discharge या water flow के लिहास से ये world की largest river है Amazon River की more than 1100 tributaries है और इसके चलते Amazon River Basin world की largest river basin है इस river की source पेरु के Andes Mountains में है पेरु के Huancayo province में ये several rivers के confluence से form होती है और फिर वहाँ से East की direction में flow करती हुई Brazil में enter करती है और फर्दर East में flow करती हुई Atlantic Ocean में drain करती है पराना रिवर ये South America की second longest river है इसकी total length 4880 kilometers है ये Brazil के Southern region में परानाइबा और रायो ग्रांडो रिवर्स के confluence से form होती है और फिर वहाँ से South Western direction में परागवे और अर्जेंटीना से flow करती है और फैनली Atlantic Ocean में drain करती है इस river की two major tributaries है फर्स्ट है परागवे river जो इसको west से join करती है और सेकेंड है उरुगवे river जो इसको east से join करती है इटाइपू डैम जो की South America की largest hydropower station है और वर्ल्ड की second largest hydropower station वो परागवे रिवर पर लोकेटेड है साउफ फ्रांसिस्को रिवर ये ब्राजील की longest river है और South America की fourth longest river ये ब्राजील के कनाश्ट्रा mountain range से originate होती है फिर ये नौथ इस डिरेक्शन में flow करती हुई एक narrow channel के थुरू Atlantic Ocean में drain करती है और ही नोको रिवर ये discharge के लिहाज से Amazon के बाद South America की second largest river है और world की fourth largest river ये वेनोजोयला में ब्राजील वेनोजोयला बोडर के पास परीमा mountain से originate होती है फिर वहाँ से clockwise direction में वेनोजोयला में flow करती है और फिर Atlantic Ocean के Caribbean Sea में drain करती है So friends हम लोग South America की major rivers को cover कर चुके हैं अब at last हम लोग Australia की two major rivers Murray River और Darling River को discuss करेंगे So let's start with Murray River Murray River Murray River अस्ट्रेलिया की longest river है इसकी total length 2508 km है ये great dividing range के Australian Elves Mountain से originate होती है फिर वहाँ से west की direction में flow करती हुई Indian Ocean में finally drain करती है Darling River ये अस्ट्रेलिया की third longest river है इसकी total length 1472 km है ये Murray River की major tributary है ये New South Wales के bear one और कलगुआ rivers के confluence से form होती है फिर वहाँ से southwest direction में flow करती है और finally Murray River को join करती है So friends, हम लोग world की major rivers को discuss कर चुके है ये सारी rivers exam point of view से काफी important है और इनसे related exams में questions regularly आते रहते है तो friends, आप लोग को ये वीडियो अगर अच्छा लगा है और informative लगा हो तो please like करे और share करे दन्यवाद अजवाद अजवाद